राजस्थान की संस्कृति में आभूषणों का अपना एक अलग महत्व है। कुछ आभूषणों को हम देखते हैं कि जो विभिन्न जो त्यौहार हैं, तीज त्योहारों का उत्सव जब मनाया जाता है तो इन आभूषणों को पहना जाता है। कुछ आभूषण ऐसे हैं जिनके हम नाम जानते हैं, लेकिन कुछ आभूषण ऐसे हैं जिनके नाम हम नहीं जानते हैं। तो राजस्थान की संस्कृति में आभूषण अपने आप में एक संस्कृति है और बहुत सारे आभूषण ऐसे हैं जिनको हमने काफ़ी सारी महिलाओं को पहनते हुए देखा भी है, लेकिन हम उनका नाम नहीं जानते। आज के इस Topic में हम आभूषणों को लेकर ही बात करेंगे। आभूषण कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से हम जानते हैं और कौन से आभूषण ऐसे हैं जिनको हम नहीं जानते, उनके नाम। एग्जाम में इससे संबंधित जो प्रश्न है वो ज़रूर पूछे जाते हैं कि कौन सा आभूषण है, कहाँ पहना जाता है, उसका नाम क्या है। नमस्कार, स्वागत आप सभी का एजुकेशन चैनल में। और आज के इस Topic में हम इम्पोर्टेंट Topic है आज का, और उसमें हम बात करने वाले हैं आभूषण। कौन-कौन से आभूषण हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि कुछ आभूषणों के नामों को हम जानते हैं, कुछ को नहीं जानते, तो हम कैसे याद करें इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। अब इन आभूषणों को याद कैसे करें तो उसको आप देखें। याद करने के लिए सबसे पहले आप देखें जैसे कि कंठी है, यानी कंठी कहाँ धारण की जाती है, गले में। तुलसी माला कहाँ जो है पहनी जाती है, वो गले में। तो इनको याद कैसे करें, सबसे पहले हम अपने बाएं हाथ की तरफ से जो सीरीज है उसको याद करते हुए चलते हैं। एक बार, दो बार, तीन बार जब आप लगातार इसे पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। जैसे कंठी, कंठमाला, कंठसरी, ये एक साथ याद हो जाएगा। कहाँ पहनी जाती है, गले में पहनी जाएगी। यानी कंठी या तुलसी की जो माला पहनी जाती है वो कहाँ पहनी जाती है, गले में। कंठमाला भी जो है गले में पहनी जाती है और कंठसरी ये एक साथ है, यानी कंठी, कंठमाला, कंठसरी एक साथ पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा, बार बार इसे बोलेंगे तो याद होगा। और ये गले में पहनी जाती है। इसी तरह से तुलसी जी की जो माला होती है वो गले में पहनी जाती है। अब बात करते हैं हार। हार कहाँ पहना जाएगा, क्या पैरों में पहना जाएगा हार? बिल्कुल नहीं। कहाँ पहना जाता है, गले में पहना जाता है। अगर गले में पहना जाता है तो आप याद रखें चंदन हार, हंस हार, यानी हार के तीन प्रकार। हार कैसे हैं कि हार है, चंदन हार है और हंस हार है, ये याद हो जाएगा। इसी तरह से बजंटी, ये गले में पहनी जाती है, अलग नाम है इसलिए इसको आप ज़रूर इसे अंडरलाइन करके रखें कि जो बजंटी है वो गले में पहनी जाती है, अलग है क्योंकि हम पहली बार ये जो नाम है उनको देख रहे हैं। अच्छा, अब बात करते हैं मालाओं की तो चंद्रमाला, मटरमाला और एक है मोहनमाला। ये कहाँ पहनी जाने वाली है? तो ये है गले में। कौन कौन सी माला की बात करी मैंने? एक है चंद्रमाला, एक है मटरमाला और एक है कौन सी? मोहनमाला। इसे याद करें। और ये कहाँ पहनी जाएगी? तो गले में। यानी माला माला अगर आ रहा है तो आप याद रखें कि इस बात को कि जो ये माला शब्द लास्ट में आता है या प्रश्न में आता है तो आप बिल्कुल इसे आंख मीच कर कर सकते हैं कि साहब ये गले का आभूषण है। अब बात करते हैं पंचलड़ी। देखिए पंचलड़ी होता है, नौलखा हार होता है, कहाँ पहना जाएगा? गले में पहना जाता है। तो जो पंचलड़ी है वो कहाँ पहना जाएगा? गले में पहना जाएगा। इसी तरह से पोत एक नया शब्द है, इसलिए इसे भी अंडरलाइन करके रखें हम कि जो पोत है वो गले में पहना जाता है। और खुंगाली ये भी गले में पहना जाता है, इसे भी आप अंडरलाइन करके रखें कि पोत और खुंगाली जो है वो गले में पहनी जाती है। नया शब्द है, पहली बार हम देख रहे हैं। बाकी काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं जैसे कि कंठी है, कंठसरी है, कंठमाला है, तुलसी है, हार है, चंदन हार है, हंस हार है, इसे हमें याद रखना है कि कहाँ पहना जाता है, गले में। लेकिन जैसे मान लीजिए एग्जाम में पोत आ गया कि पोत जो आभूषण है वो पहना जाता है, तो हमारे लिए नया है, तो याद रखें आप कि ये गले में पहना जाता है। इसी तरह से खुंगाली जो है आभूषण गले में पहना जाता है। अब देखो आगे हम याद करने की दृष्टि से देखते हैं तो एक साथ पढ़ेंगे कि हालरो हाकर चंपाकली, यानी हालरो मीन्स होता है हिलना, यानी कि कोई भी चीज़ हम गले में जब पहनते हैं तो वो हिलती है। आप ऐसे देसी भाषा में भी अगर देखते हैं ना, कोई भी चीज़ हिलती है तो हालरो, यानी कि हिलती हुई जो चीज़ होती है वो कहाँ पहनी जा रही है? गले में, यानी हालरो हाकर चंपाकली। इसको एक साथ पढ़ेंगे तो ये याद हो जाएगा। इसी तरह से पोत और खुंगाली गले में पहनी जा रही है। इसी तरह से ये तीन जो शब्द हैं उसे हम एक साथ बोलेंगे, हालरो हाकर चंपाकली, यानी कि हालरो यानी कोई चीज़ हिलती हुई दिख रही है और हाकर कोई कह रहा है हाकर किससे? चंपाकली से, तो हालरो हाकर चंपाकली। तो ये तीन चीज़ें याद हो जाएंगी आपको। इसी तरह से इन तीन चीज़ों को भी हमें एक साथ बोलना होगा। कैसे? जालरो जुगावली निम्बोरी, ये एक साथ शब्दों को जब हम बोलेंगे, क्योंकि ये नए शब्द हैं हमारे लिए, तो आप इसको अंडरलाइन करके रखें, ये नए शब्द हैं। जो हम जानते हैं, जिन शब्दों को हम जानते हैं उनको मैंने एक लाइन में रखा था, लेकिन जो शब्द नए हैं हमारे लिए याद करने के लिए, आप लोगों के लिए, तो उस पर आप अंडरलाइन करके उसके ब्रैकेट में बंद करके रखें, भाई हमें ये याद करना है, और उसे बार बार पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे, ले में पढ़ो, बार बार जुबान पे चढ़ेगा तो वो आपको याद रहेगा। जैसे कि हाकर चंपाकली, यानी हालरो हाकर चंपाकली, यानी कोई चीज़ हिल रही है उसके बारे में हाँ करवा रहे हैं, किससे? चंपाकली से। तो ये किसमें पहना जाने वाला आभूषण है? वो है गले में। अब देखो तीन आभूषणों को और हम एक साथ याद कर सकते हैं, जैसे जालरो जुगावली निम्बोरी, ये भी गले में ही पहने जाने वाली आभूषण है। यानी जालरो यानी जालनुमा है, कोई चीज है, जुगावली। तो आपने देखा होगा कि जो जानवर है वो जुगाड़, जुगाड़ी करता है, जैसे गाय जुगाड़ी करती है, जो भी जानवर जो दूध देने वाला है वो जुगाड़ी करता है। आप ये याद रख लो, याद करने के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। इसी तरह से निबोरी, इसे याद कर ले तो एक साथ इसे बोलेंगे आप जालरो जुगावली निबोरी, ये याद हो गया। एक साथ बोलेंगे तो ये गले में पहनने वाले आभूषण है। इसी तरह से मांदलिया, देखिए कई बार पूछा जा चुका है, ये वाला जो शब्द है मांदलिया पहना जाता है कहाँ पर? गले में, गले में पहना जाता है, ये याद रख ले। और उसके बाद में आता है हांसली, हांसली तिमणिया, यानी कोई हंस रहा है, यानी हंस रहा है किसी बात पर के, वो उसका नाम क्या है? तिमणिया। यानी कि तिमणिया भी जो है वो कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। मांदलिया कहाँ पहना जाता है, इसके बारे में प्रश्न बन चुके हैं, कई बार आ चुका होगा, आपने देखा होगा एग्जाम में। तो मांदलिया, हांसली, तिमनिया, ये तीन एक साथ याद करेंगे, बार बार बोलेंगे तो ये याद हो जाएगा कि गले में पहनने वाले आभूषणों की बात हो रही है। मांदलिया, हांसली, तिमनिया, ये गले में पहना जाएगा। उसके बाद में आगे चलते हैं हम, जैसे ठुस्सी, ये भी गले में पहनी जाती है, ये अलग शब्द है इसलिए मैंने इनको अलग अलग रखा हुआ है। इसी तरह से चौकी, ये भी गले में ही पहनी जाती है। और एक है थमणिया, ये भी गले में ही पहना जाता है। यानी ठुस्सी, चौकी, थमणिया, ये गले में पहनने वाले आभूषण हैं। इस तरह से इन जो नए नए जो आभूषण हैं हमारे लिए याद करने के लिए, आपके लिए, तो उसे आप लय में बोले, बार बार बोले, एक नहीं दो बार बोले, चार बार बोले। जैसे आपको याद होगा बचपन में हमारी जो मैडमें हुआ करती थी, कोई भी चीज़ याद नहीं होती थी, उससे पांच बार बार बोलने के लिए, पांच बार लिखने के लिए कहती थी। जैसे हमको, जैसे कंठी, कंठमाला, कंठसरी, ये हमें याद है। तुलसी हमें याद है कि तुलसी की जो माला है वो कहाँ पहनी जाती है, वो धारण की जाती है गले में। इसी तरह से हार कहाँ पहना जाता है, गले में पहना जाता है। इसी तरह से हार से याद आया कि भाई चंदन हार और हंस हार, हार है इसलिए गले में पहना जा रहा है। ये बात आप अच्छी तरह से बिठा लें कि जो जिसके पीछे हार लगाए या जिसके पीछे माला लगी हुई है ना, तो समझ लीजिए कि वो गले में पहनने वाली चीज़ है। तो जैसे हार गले में पहन रहे हैं, चंदन हार है, हंस हार है। इसी तरह से बजंटी गले में पहना जाता है, एक अच्छा शब्द है और इससे हो सकता है किसी एग्जाम में आपसे ये पूछा गया हो। इसी तरह से माला की अगर बात करें तो चंद्रमाला, मटरमाला, मोहनमाला, ये एक साथ बोलेंगे तो ये याद होगा। इसी तरह से पंचलड़ी, जैसे नौलखा हार होता है, ऐसे पंचलड़ी होती है, तीन लड़ी वाला भी होता है, तो वो गले में पहना जाता है। इसी तरह से पोत और खुंगाली, देखिए ये नए शब्द हैं, इनको हम बार बार पढ़ेंगे तो ये हमको याद हो जाएंगे। तो पोत और खुंगाली कहाँ पहनी जाती है? गले में। इसी तरह से देखो ये तीन शब्द और हम याद कर सकते हैं, कैसे? हालरो हाकर चंपाकली। ट्रिक की कोई जरूरत नहीं है, आप तीन तीन शब्दों को लीजिए, तीन तीन शब्दों को बार बार बोलिए। हालरो हाँ कर चंपाकली, यानी किसी से कह रहे हैं कि कोई चीज़ हिल रही है तो तुम्हें हाँ करना है। और किस व्यक्ति से? चंपाकली, चंपाकली नाम की कोई लड़की है, उससे यह बात कहलवा रहे हैं कि हाँ भाई तू हाँ करना कि कोई चीज़ हिल रही थी। तो ऐसे याद कर लें कि हालरो हाँ कर चंपाकली, तीन आभूषणों के नाम हो गए, आपको आसानी से याद हो जाएंगे। इसी तरह से तीन शब्द और हैं, कौन कौन से हैं? जालरो, जुगावली, निबोरी, ये तीन शब्द हो गए। इनको बार बार बोलो, बार बार इनको लिखो, कई बार बिना देखे लिखो, चलते फिरते बोलते रहो, लय में बोलते रहेंगे तो हमें याद हो जाएंगे। इसी तरह से देखिए मांदलिया है, तिमनिया है, हांसली है, ये कहाँ पहनी जाती हैं? ये गले में पहनी जाती हैं। इसी तरह से ठुस्सी गले में पहनी जाएगी, चौकी ये भी गले में पहनी जाती है, और एक है थमणिया, ये भी गले में ही पहना जाता है। आप कह रहे थे बार बार कि सब आभूषणों के ऊपर कोई ट्रिक बनाई जाए। देखिए बहुत सारे आभूषण ऐसे होते हैं जिनके नाम बड़े टिपिकल होते हैं, उनको एक उसमें बिठा पाना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन हाँ, हम इन्हें जो चीज़ हमने हम जानते हैं, यानी जिन आभूषणों के नाम हम जानते हैं उन्हें मैंने एक साइड में अपने बाएं हाथ की ओर लिख दिया है, ताकि जो हम बार बार उसको जब पढ़ेंगे तो वो हमको याद हो जाएगा। और जो शब्द हमारे लिए नए हैं उनको दूसरी लाइन में मैंने लिखा और तीन तीन का जोड़ा बना करके अगर हम इसे पढ़ेंगे, बार बार बोलेंगे तो ये याद हो जाएगा। कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि ये आपको जो Topic है वो कैसा लगा, और video करके video को like और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और video को Sher ज़रूर करें जो भी आपके पढ़ने वाले दोस्त हैं, मित्र हैं, साथी हैं उनको, क्योंकि ये जो Topic है वो थोड़ा सा यूँ मान के चलिए कि थोड़ा सा हार्ड पड़ता है या टफ है, लेकिन इतना टफ भी नहीं है। हम टुकड़े टुकड़ों में अगर याद करेंगे तो ये हमको याद हो जाएगा। आपको ये कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताएं और video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।